बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब जबकि हम एक्सचेंज रेट टारगेटिंग पॉलिसी, उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस और इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज़ और इमर्जिंग मार्केट कंट्रीज़ के लिए उसकी फिजिबिलिटी और डिज़ायरेबिलिटी डिस्कस कर चुके हैं, तो अब हम ये देखते हैं कि एक्सचेंज रेट रेजीम जिसमें कि एक्सचेंज रेट टारगेट किया जा सके उसकी फॉर्म क्या हो सकती है, यानी कि किस तरीके से किस फॉर्म में एक्सचेंज रेट को टारगेट करना है, उसकी डिफरेंट पॉलिसीज़ और रेजीम्स या फॉर्म्स हो सकती हैं। तो उनमें से जो पहली फॉर्म हम यहाँ डिस्कस करेंगे, जो कि बेसिकली एक फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम का एक वेरिएंट है, उसे कहते हैं करेंसी बोर्ड। तो करेंसी बोर्ड को हम इस सेशन में या इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। देखिए, पहले ये समझें कि फिक्स्ड एक्सचेंज रेट क्या है। फिक्स्ड एक्सचेंज रेट ये है कि हम पाकिस्तान में ऑफिशियली एक डॉलर की या किसी भी फॉरेन करेंसी की वैल्यू रुपी की टर्म में फिक्स कर दें। जैसे मैंने आपको पिछले कई लेक्चर्स में ये एग्जाम्पल दी कि हम थ्री हंड्रेड रुपीज़ का एक डॉलर इसके ऊपर अपनी वैल्यू फिक्स कर दें, ये हो जाएगा फिक्स्ड एक्सचेंज। अब करेंसी बोर्ड क्या है, इसमें भी एक्सचेंज रेट फिक्स ही होता है, लेकिन ये थोड़ी सी इसमें वेरिएशन है, यानी कि ये उसका एक वेरिएंट है, इसमें कुछ एडिशनल चीज़ है। और वो एडिशनल क्या है कि इसमें करेंसी की वैल्यू तो फिक्स होती ही है, करेंसी बोर्ड उसको कहते हैं जिसमें आपकी डोमेस्टिक करेंसी जो होती है that is hundred percent backed by that foreign country's currency जिसके साथ आपने अपनी करेंसी को लिंक किया है। मतलब ये है कि अगर तीन सौ रुपए पे आपने एक डॉलर को फिक्स किया है तो आप अपनी कंट्री की करेंसी हर तीन सौ रुपया तब प्रिंट करेंगे जब एक डॉलर आपके कंट्री में आएगा, यानी कि डॉलर के बगैर आप अपनी कंट्री की करेंसी प्रिंट ही ना करें, यानी कि बैक पे फॉरेन करेंसी रखें हंड्रेड परसेंट और जितनी फॉरेन करेंसी आए उसके मुकाबले में उतनी आप अपनी करेंसी जो है वो प्रिंट करें, तो ये कहलाएगा करेंसी बोर्ड। अब इसमें और सिंपल फिक्स्ड एक्सचेंज रेट में क्या फर्क है? देखें, फिक्स्ड एक्सचेंज रेट में आपने सिर्फ वैल्यू फिक्स रखनी है। अगर वैल्यू फिक्स रखते हुए सेंट्रल बैंक अपनी कंट्री की करेंसी प्रिंट करता है या इशू करता है, अगर वो वैल्यू नहीं डिस्टर्ब होती तो वो ये कंट्री की करेंसी इशू कर सकता है, बावजूद इसके कि बाहर से कोई फॉरेन करेंसी ना आए या कम आए और उसके मुकाबले में ज़्यादा जो है वो अपनी करंसी जो है वो प्रिंट कर सकता है। लेकिन करेंसी बोर्ड में वैल्यू भी फिक्स है और क्वांटिटी, यानी कि जो आपकी करेंसी की क्वांटिटी है वो भी फिक्स हो गई है फॉरेन करेंसी के साथ।
समझ रहे हैं कि बैकिंग हो गई है उसकी, आपकी उतनी करेंसी प्रिंट होगी जितनी बाहर से फॉरेन करेंसी आएगी। ये हो जाएगा करेंसी बोर्ड। इसका मतलब ये है कि जो आपका इशूइंग अथॉरिटी है करेंसी की, उसको लाजमी फिक्स्ड एक्सचेंज रेट के ऊपर उतनी फॉरेन करेंसी के रिजर्व्स होल्ड करने पड़ेंगे जिसके मुकाबले में उसने अपनी डोमेस्टिक करेंसी जो है वो इशू करनी। तो normal fixed exchange rate system में सेंट्रल बैंक्स अपनी डोमेस्टिक करेंसी प्रिंट कर सकते हैं even without inflow of foreign currency, लेकिन इसमें हंड्रेड परसेंट बैकिंग होना जरूरी है। ये उसमें डिफरेंस हो गया। तो ये वेरिएंट है फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम का, लेकिन ये उससे ज्यादा स्ट्रांग और इसमें स्ट्रांग कमिटमेंट होती है फिक्स्ड एक्सचेंज रेट की। आप खुद सोचें कि जहां पे central bank fixed exchange rate system बरकरार रखे हुए है, लेकिन साथ ही साथ अपनी करेंसी को प्रिंट कर देता है ज्यादा, तो फिर अगर ज्यादा करेगा तो करेंसी के डिवैल्यू होने या डिप्रिसिएट होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। लेकिन जिस सिस्टम के अंदर सेंट्रल बैंक तब तक करेंसी प्रिंट या इशू कर ही नहीं सकता जब तक कि फॉरेन करेंसी ना आए, तो इसमें तो स्ट्रांगर कमिटमेंट हो जाएगी कि एक्सचेंज रेट फिक्स ही रहेगा। तो इसका मतलब है अगर फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम की पॉलिसी हो तो वो ज्यादा क्रेडिबल हो जाती है अगर करेंसी बोर्ड हो तो, simple fixed exchange rate system के मुकाबले। अब करेंसी बोर्ड के एडवांटेजेस क्या हैं? करेंसी बोर्ड का जो पहला एडवांटेज है वो ये है कि जो आपके मुल्क में करेंसी है वो सिर्फ और सिर्फ तब एक्सपेंड हो सकती है, यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी तब एक्सपेंशनरी हो सकती है जब बाहर से फॉरेन करेंसी का इनफ्लो हो। तो जब से बाहर से करेंसी ना आए, सेंट्रल बैंक खुद से आपकी मनी नहीं प्रिंट कर सकता। इसका क्या फायदा होगा? इसका फायदा इन्फ्लेशन की टर्म्स में होगा, यानी कि जब सेंट्रल बैंक एक खास मैग्नीट्यूड से ज्यादा, यानी कि जितनी फॉरेन करेंसी आए उसके मुकाबले में जितनी करेंसी प्रिंट हो सकती है उससे ज्यादा सेंट्रल बैंक करेंसी प्रिंट कर ही नहीं सकेगा, तो टाइम इनकंसिस्टेंसी का प्रॉब्लम खत्म होगा और आपकी करेंसी की जो है वो वैल्यू मेंटेन होगी, इन्फ्लेशनरी एक्सपेक्टेशंस एंकर होंगी और अल्टीमेटली इन्फ्लेशन का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो ये हो गया इसका सबसे बड़ा एडवांटेज। अच्छा, इसमें चूंकि सेंट्रल बैंक के पास ये कंट्रोल ही नहीं होता कि वो अपनी करेंसी खुद से प्रिंट करे, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये रूल बेस्ड पॉलिसी टाइप बन गई, यानी कि डिस्क्रिशनरी पॉलिसी नहीं रही। तो नतीजा ये होगा कि इससे अल्टीमेटली टाइम इनकंसिस्टेंसी का प्रॉब्लम सॉल्व होगा और उससे इन्फ्लेशन काज नहीं कर सकेगी सेंट्रल बैंक की अपनी पॉलिसी।
तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर कभी आपकी इकानमी में करेंसी के वीक होने के चांसेस हों और साथ ही साथ करेंसी और उसकी वजह से इन्फ्लेशन हाई होने के चांसेस हों और उधर से सेंट्रल बैंक की जो पॉलिसी है वो करेंसी बोर्ड है, यानी कि उसने सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, उतनी करेंसी प्रिंट करनी है जितनी फॉरेन करेंसी आएगी, तो ऐसी इन्फ्लेशनरी एक्सपेक्टेशन या डिप्रिसिएशन की एक्सपेक्टेशन जो है वो क्विकली ख़त्म हो जाती हैं और आपकी करेंसी की वैल्यू स्टेबल रहती है। ये बड़ा एडवांटेज है। लेकिन साथ ही साथ करेंसी बोर्ड की कुछ लिमिटेशंस भी हैं। और क्या लिमिटेशन है? जैसे फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम में हमने पढ़ा था कि जो इंडिपेंडेंट मॉनेटरी पॉलिसी है उसका लॉस हो जाता है, यानी कि क्या मतलब है, सेंट्रल बैंक इंडिपेंडेंटली डिसीजन नहीं ले सकता, अपनी इकोनॉमी की अनएम्प्लॉयमेंट देखते हुए डिसीजन नहीं ले सकता, अपनी इकोनॉमी की इकोनॉमिक एक्टिविटी देखते हुए डिसीजन नहीं ले सकता। क्यों? क्योंकि वो तो सिर्फ उतनी मनी प्रिंट कर सकता है जितनी बाहर से फॉरेन करेंसी आएगी जिसके साथ आपने अपनी करेंसी को पैक किया हुआ। दूसरा, हमने पहले भी एक प्रॉब्लम पढ़ा कि जिस कंट्री के साथ आपने अपनी करेंसी को पैक किया है, यानी कि जो आपकी एंकर करेंसी है, अगर उस कंट्री के अंदर कोई प्रॉब्लम होता है तो वो प्रॉब्लम ट्रांसमिट होगा आपकी इकोनॉमी के अंदर। जैसे वो इंटरेस्ट रेट बढ़ाते हैं तो आपको मजबूरन इंटरेस्ट रेट बढ़ाना पड़ेगा। अब आपको पता है कि सेंट्रल बैंक जो होता है वो कमर्शियल बैंक्स के लिए लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट होता है, और लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट का फंक्शन परफॉर्म करने के लिए सेंट्रल बैंक को मनी क्रिएट करनी पड़ती है। और करेंसी बोर्ड में सेंट्रल बैंक के ऊपर लिमिटेशन है कि जब तक फॉरेन करेंसी ना आए वो खुद से मनी क्रिएट ही नहीं कर सकता। जब मनी क्रिएट नहीं कर सकता, मनी प्रिंट नहीं कर सकता, इशू नहीं कर सकता, तो effectively central bank lender of last resort ही नहीं रहता। और फाइनली जब आपकी करेंसी के ऊपर स्पेकुलेटिव अटैक्स हों, जिसका मतलब है लोग आपकी करेंसी को फॉरेन करेंसी में कन्वर्ट करना शुरू कर दें, तो उससे नतीजा ये होगा कि चूंकि आपने फिक्स्ड एक रखा हुआ है करेंसी के साथ कि जितनी आपकी करेंसी आएगी उतनी ही आपने मनी प्रिंट करनी है, तो जब आपकी मनी लोग वापस करं, फॉरेन करेंसी में कन्वर्ट करेंगे तो इसका मतलब है उतनी ही मनी कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू हो जाएगी आपके सिस्टम में, क्योंकि किसी और तरीके से तो मनी प्रिंट हो नहीं सकती, फॉरेन करेंसी से होनी थी और लोग फॉरेन करेंसी आपकी अपनी करेंसी को फॉरेन करेंसी में कन्वर्ट करना शुरू हो गए, तो इसका मतलब है आपकी मॉनेटरी कॉन्ट्रैक्शन होना शुरू हो जाएगी और उस कॉन्ट्रैक्शन से आपकी इकानमी में इकोनॉमिक एक्टिविटी कम हो जाएगी, आपकी इकानमी में जो है वो अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा हो जाएगी और इवन आपकी इकानमी में डिफ्लेशन हो सकता है, जो कि एक अनडिजायरेबल फिनोमिनन है। Thank you.